आप अपाउंडेशन का सेकंड फेज प्रारंब हो गया कि अपकल रात्री को साड़े आठ बजे प्रारंब हुआ है बहुत बड़े मशीने आई हैं और उन्होंने लगबग 10 घंटे में 285 घंड मीटर कॉंक्रीटिंग कर दिया हर चीज आटोमेटिक है सामानिता 10 मिनट में एक कंटेनर 6 क्यूबिक मीटर कॉंक्रीटिंग कर रहा था पांच कंटेनर चल रहे थे बहुत ही मैं समझता हूँ मेरे जीवन का तो बड़ा विलक्षन अनुबहु था मैं रात को वहां था साड़े ग्यारा बारा बजे तक यह प्रक्रिया कब तक चले गी अपन्द्रा ब्लॉक बनेंगे और एक रात के अंदर एक ब्लॉक पुरा होगा अगला काम करने के लिए दो तिन दिन का समय लगेगा एक के बाद दूसरा काम शुरू करने के लिए समय लगेगा तो भी कोशिश है कि अक्टूबर में यह काम पूरा कर लेंगे और इस प्रकार फांडेशन का सेकिंड फेज अक्टूबर के एंड तक पूरा हो जाएगा फिर प्लिंथ निर्मान का काम प्रारंब करेंगे जो आगामी चार महिने में हम पूरा कर लेंगे परकोटे का और उसके परकोटे के अंदर जो मंदिर वो पनने है वो अभी अभी पहले टंपूल तक सिमी थे हैं ठीक है पहला काम टंपूल तर चंदुप कारशाला के पथर थे इन तब का इस्तेमाल कर दो शुरू हो जाएगा प्रहल के बाद कर दो है कर दो है